गुड इवनिंग दोस्तों, मैं सोनवीर सिंह ead का ऑनलाइन पोर्टल पर आप सभी का वेलकम करता हूं बच्चे। और सभी लाइव बनेंगे और वीडियो को शेयर करते हुए सभी लाइव बनेंगे। और ध्यान रखें बच्चे, जितने भी लाइव रहें वीडियो को लाइक करते रहें, ठीक है ना। लाइक कर दीजिएगा सभी और वीडियो को सभी शेयर कर दीजिएगा, ठीक है ना। अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर करिएगा, ठीक है। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, ठीक है भाई, वीडियो को शेयर करिएगा। गुड इवनिंग, तो फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दो वीडियो को। तो हम देखो जहां वन लाइनर क्वेश्चन होगा थोड़ा स्पीड रखेंगे, जहां थोड़ा कैलकुलेशन होगी वहां थोड़ा हल्के से चलेंगे। राहुल राम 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 भाई, सभी को राम राम मेरी तरफ से भी है, ठीक है ना। चलो पहला क्वेश्चन, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे। और वो जो कल जो क्वेश्चन था वो क्वेश्चन भी मैंने रख दिया है इसमें, ठीक है ना, वो आगे मिलेगा आपको वो क्वेश्चन। चलो आकाश स्टार्ट किया जाए, वेरी गुड, सबके आंसर आने लगे। फिश स्केल्स वियर भालू, मछली स्केल्स भालू। तो बच्चे the body of fish remains covered with scales, ठीक है ना, externally. The body of bear remains covered with fur, fur या ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन भाई वीडियो को शेयर करेंगे। अगला क्वेश्चन 8325। तो बच्चे यहां पे अगर मैं इनका दोनों का दोनों डिजिट का डिफरेंस निकालूं, 8 माइनस के 3 तो कितना आएगा, और 5 का स्क्वायर कर दूं तो 25 हो गया। ऐसे यहाँ पे 9 माइनस 2 निकालूंगा तो 7 आएगा, और 7 का स्क्वायर कर दूं तो 49 आएगा। ऑप्शन सी आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई वीडियो को शेयर करेंगे 100 प्लस, ठीक है, 100 प्लस जाना चाहिए। तीसरा यहां पे u कितने पे आता है, 21 पे, 21 पे, और w 23 पे, और x 24 पे। W 23 पर 23 और y 25, z 26। तो यहां देखोगे दो ऐड हो रहा है, दो ऐड हो रहा है, यहाँ पे दो ऐड हो रहा है, यहाँ पे दो ऐड हो रहा है, तो ये आता है 15, 15 में दो ऐड करोगे 17, 17 पे का क्या Q Q Q S T, option D आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। लाइट को ऑफ करना है, जय नजर नहीं आ रहा क्या? चलो मैं देख लेता हूं, है आ रहा है भाई नजर? क्लियर नहीं क्या? अब क्लियर है? चलो चलो ठीक है। अगला question C three F six, C three F six, ठीक है भाई, देखो सी से आई हो रहा है, क्या सी से आई हो रहा है, तो सी कितने पे आता है, तीन पे, आई आता है नौ पे, तो कितना ऐड हो रहा है भाई, प्लस के सिक्स ऐड हो रहा है, ठीक है ना। और एफ से एल हो रहा है, एफ आता है छह पे, एल बारह पे आता है, प्लस सिक्स ऐड हो रहा है। बात समझ में आ रही होगी आपको, ठीक है ना। और यहां पे देखोगे एफ से एल हो रहा है, और भी कुछ है। अब यहां पे क्या है, और तीन से नौ हो रहा है, प्लस के सिक्स हो रहा है, छह से बारह हो रहा है, प्लस के छह हो रहा है। ऐसे ही के, के आता है ग्यारह पे, ग्यारह में छह ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा सत्रह, और सत्रह पे क्या आएगा क्यू, बस ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दो उन्नीस, दो बटे तीन, उन्नीस बटे उनतीस। अगर मैं टू इंटू नाइन कर दूं, टू इंटू नाइन प्लस के बाद नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस हो गया। ऐसे यहां पे करूंगा तीन गुणा नौ प्लस के टू, तो नौ नौ तीन सत्ताईस और दो उनतीस, तो उन्नीस बटे उनतीस हो गया। ऐसे इसमें करोगे आठ गुणा नौ प्लस के सात, तो क्या हो जाएगा नौ आठ बहत्तर और सात सेवेंटी नाइन हो जाएगा। और ये क्या हो जाएगा सेवन इंटू नाइन प्लस के six, seven into nine plus के सिक्स, तो ये कितना बनेगा दोस्तों सिक्सटी नाइन। तो seventy nine upon sixty nine, seventy nine upon sixty nine किस में आ रहा है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन भाई वीडियो को शेयर करेंगे, अभी हंड्रेड प्लस भी नहीं हुए हैं, वीडियो को सभी शेयर करेंगे, हंड्रेड प्लस भी नहीं हुआ अभी। चलो अगला क्वेश्चन, यहां पे क्या रखना है आपको, डिवाइड की जगह प्लस रखना है और बारह की जगह अठारह रखना है और अठारह की जगह बारह रखना है, ठीक है। तो देखेंगे पहला देख चेक करेंगे, अगर मैं डिवाइड की जगह तो अठारह की जगह यहाँ पे बारह, तो ये तो बहुत ज्यादा वैल्यू बनेगी, ये तो हट जाएगा। अठारह प्लस और छह, तो अठारह की जगह बारह रखेंगे और डिवाइड की जगह प्लस रखेंगे, तो ये भी बहुत ज्यादा वैल्यू बनेगी। बहत्तर और अठारह की जगह बारह रखेंगे और डिवाइड की जगह प्लस रखेंगे, आप देख रहे हो ये बहुत ज्यादा वैल्यू बनेगी, ये भी नहीं, तो ऑप्शन डी बचा। तो चेक कर सकते हो बारह की जगह अठारह, अठारह और प्लस की जगह कितना डिवाइड, तो यहाँ पे डिवाइड प्लस के इंटू इंटू अठारह की जगह बारह इक्वल टू थर्टी सिक्स आना चाहिए, छह ती अठारह, बारह ती छत्तीस, छत्तीस इक्वल टू छत्तीस, तो ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, वीडियो को शेयर करेंगे भाई। अगला क्वेश्चन, ठीक है, बाय ऑप्शन चलना है, यहां से बाय ऑप्शन देखेंगे चेक करके, तो पहला ऑप्शन रखेंगे, अगर मैं यहाँ इंटू रख दूं, यहाँ पे डिवाइड रख दूं और यहाँ पे माइनस रख दूं, ठीक है ना, यहाँ पे क्या माइनस रख दूं, तो क्या बनेगा, कुछ नहीं, ऑप्शन ए खत्म हो जाएगा। ऑप्शन बी चेक करेंगे, यहाँ पे इंटू रख देता हूं, यहाँ पे माइनस रख देता हूं, यहाँ पे डिवाइड रख देता हूं, तो बच्चे ये कितना हो जाएगा, अड़तालीस दूनी छियानवे, छह अट्ठे अड़तालीस, तो अड़तालीस माइनस अड़तालीस तो जीरो आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ऑप्शन बी सेटिस्फाई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे अगले पे, भाई वीडियो को शेयर करते रहिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, तो यहाँ पे एक इक्वेशन है, यहाँ पे देखोगे बच्चे अगर मैं इससे इसे डिवाइड कर दूं, ठीक है ना, दो सौ चौंसठ को अगर मैं दो से डिवाइड करूं तो कितना आएगा, दो एकन दो, दो तीन छह, दो दूनी चार, और इन सभी डिजिट को ऐड कर दूं one plus three plus two तो कितना आ जाएगा सिक्स। ऐसे ही यहाँ पे मैं आठ सौ सत्तर को तीन से डिवाइड करूं तो कितना आएगा भाई, तीन दूनी छह, तीन नाम सत्ताईस, दो सौ नब्बे, और इन सारी डिजिट को ऐड कर दूं नौ और दो ग्यारह, तो कितना आ रहा है ग्यारह। ऐसे ही सात सौ पैंतीस को मैं पाँच से डिवाइड कर दूं तो पाँच एकन पाँच, दो पाँच चौक बीस, पाँच सत्ते पैंतीस, तो इन सारी डिजिट को मैं ऐड कर देता हूं, ऐड सात चार ग्यारह और एक बारह, तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलेंगे भाई, वीडियो को शेयर करते रहिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे यहां से ऑप्शन उठा के रखेंगे, प्लस की जगह क्या माइनस रखना है, तो यहाँ पे प्लस की जगह माइनस, माइनस की जगह प्लस, और यहाँ प्लस है तो यहाँ पे माइनस रखना है, उसे सॉल्व कर देना है। इसे क्या कर देना है, सॉल्व कर देना है। क्या आएगा, क्या नहीं आएगा भाई, ये भी नहीं आएगा। बीस और चार चौबीस, चौबीस चौक छियानवे, बहुत ज्यादा बैठेगा, ये नहीं आएगा। ऑप्शन सी चेक करते हैं, बी चेक करते हैं, पांच तो पांच पांच करेंगे तो पांच पांच कहीं है नहीं, ऑप्शन बी बी भी चला गया। ऑप्शन सी सोलह छः, तो सोलह छः, तो यहाँ पे छः आ जाएगा, और सोलह छः है कहीं नहीं, तो ये भी बीस में चार छः सोलह चौका चौंसठ, ये भी ज्यादा बैठेगा। ऑप्शन सी कैंसिल, तो डी आ जाएगा। तो डी चेक कर सकते हो आप अपनी आत्मा, माइनस की जगह डिवाइड करना है और ठीक है, तो चार पंच बीस, पांच चौक बीस, बीस और सोलह कितना हो जाएगा छत्तीस, तो छत्तीस इक्वल टू छत्तीस आ जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ भाई नीरज आज सर आ गए तो कल से वो आपकी क्लास लेंगे थोड़ा, ठीक है। तो दो पंद्रह चार सैतालीस, question number ten, question number ten, तो देखना है डबल सीरीज है ट्रिपल है, तो लंबी चौड़ी दे रखी है तो डबल सीरीज ही होगी। जब ये डबल सीरीज होगी तो यहाँ पे देखेंगे दो से चार हो रहा है तो कितना ऐड हो रहा है भाई, दो से चार हो रहा है तो कितना ऐड हो रहा है, प्लस के टू ऐड हो रहा है। चार से सात ऐड हो रहा है तो प्लस के थ्री ऐड हो रहा है, सात से ग्यारह हो रहा है तो प्लस के चार ऐड हो रहा है, ठीक है ना। ग्यारह से प्लस के पांच ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा सोलह, तो सोलह किसमें आ रहा है, दो ऑप्शन में आ रहा है, बट एक और चेक करना पड़ेगा। यहां देखोगे बच्चे, यहाँ पे यहाँ पे करोगे चार का स्क्वायर माइनस के वन, सोलह माइनस एक पंद्रह, ऐसी सात का स्क्वायर, सात का स्क्वायर माइनस के टू, सात सत्ते उनचास में दो, ऐसे यहाँ पे देखोगे ग्यारह का स्क्वायर माइनस के तीन, एक सौ इक्कीस में से तीन, और ऐसे यहाँ पे चेक करोगे सोलह का स्क्वायर माइनस के चार, सोलह का स्क्वायर माइनस के चार कितना आ जाएगा दो सौ बावन आ जाएगा, तो दो सौ बावन सोलह आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर करेंगे, सभी वीडियो को शेयर करिएगा। तो यहां देखो भाई, यहां पे कितना ऐड हो रहा है, यहाँ पे कितना ऐड हो रहा है, जीरो एक तीन सौ दस, कितना तीन सौ दस ऐड हो रहा है। तो यहाँ पे कितना ऐड हो रहा है, जीरो एक तीन सौ दस यहाँ भी ऐड हो रहा है। तो यहाँ पे कितना, जीरो चार में से तीन एक नौ तीन, तीन सौ दस यहाँ भी ऐड हो रहा है, तो तीन सौ दस यहाँ भी ऐड कर दोगे आप, तो भैया कितना तीन चार और एक पाँच, तीन और दो पाँच एक, पंद्रह सौ तिरपन, पंद्रह सौ तिरपन आ जाएगा। ऑप्शन सी आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन छिप रहा है क्या भाई? वीडियो को शेयर करेंगे, <clears throat> वीडियो को शेयर करेंगे दोस्तों सभी। अगला क्वेश्चन, अगला मिसिंग टर्म कैलकुलेट करना है आपको। क्या मिसिंग टर्म कैलकुलेट करना है, ठीक है ना। अगर देखो मैं यहाँ पे लॉजिक को समझना, वन इंटू टू कर दूं, क्या one into two equal to कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है ना। और टू के साथ <clears throat> ये टू हो गया। अगर मैं टू इंटू थ्री कर दूं तो कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा, सिक्स, ठीक है। और सिक्स इंटू फोर कर दूं तो कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। तो इसी पैटर्न में तोड़ के देखते हैं, तो सिक्स इंटू टू ट्वेल्व हो जाएगा, कितना ट्वेल्व, छह दूनी बारह, क्योंकि अब दो से डिवाइड करते चले जाओ तो दो से इसे, फिर तीन से इसे डिवाइड करेंगे, तो इसे डिवाइड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, बारह गुणा तीन छत्तीस, तभी तो बनेगा, तीन से डिवाइड करेंगे तो, ठीक है। और यहाँ पे अगले में इसमें एक सौ चौवालीस वाले में कैसे करना है, छत्तीस गुणा चार, चार से डिवाइड करेंगे तो छत्तीस, तो एक सौ चवालीस बन जाएगा। तो यहाँ पे इसे चेक करेंगे भैया सोलह वाले को, तो सोलह वाले को चेक करेंगे तो पहले सोलह को दो से डिवाइड करेंगे तो सोलह गुणा दो बत्तीस बन जाएगा, कितना बत्तीस, ठीक है ना। और बत्तीस गुणा तीन कर दोगे तो कितना, बत्तीस तीन छियानवे हो जाएगा, तीन करोगे तो छियानवे, नाइन्टी सिक्स, ठीक है। थोड़ा क्वेश्चन लेंथ है तो डरना नहीं है। नाइन्टी सिक्स इंटू फोर तो ये कितना आ जाएगा, तीन सौ चौरासी, ठीक है। चार से एक बार, तीन से फिर दो से, तो कितना आ जाएगा नाइन्टी सिक्स, ऑप्शन सी जाएगा। अगला क्वेश्चन, यहां भी मिसिंग टर्म आपको बताना है, मिसिंग टर्म बताना है। तो बच्चे एक और दो तीन, आ, दो, एक और दो दो तीन, तीन और तीन छह, छह और चार दस, दस गुणा तीन करूं तो कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। ऐसे ही दो और तीन पांच, पांच और चार नौ, नौ और पांच चौदह, चौदह गुणा तीन करूंगा तो बयालीस आ जाएगा। ऐसे तीन चार सात, सात पांच बारह, बारह और छह अठारह, अठारह गुणा तीन करूंगा तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी फोर, ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो को शेयर करेंगे सभी, अभी हंड्रेड भी नहीं हुआ है। अगला क्वेश्चन, ऑड वन आउट निकालना है, टीच, इंस्ट्रक्ट, एजुकेट और एक्सप्लेन, और एक्सप्लेन, ठीक है। तो बच्चे सिखाना को छोड़कर सभी सीखने के तरीके हैं, सिखाना को छोड़कर सभी क्या है, सीखने के तरीके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, यहां भी ऑड वन आउट निकालना है, यहां भी क्या निकालना है आपको, ऑड वन आउट निकालना है तो देखो पांच और नौ, नौ और पांच चौदह, चौदह और आठ बाईस, बाईस और छह, तो इनका सम कितना हो रहा है, अट्ठाईस हो रहा है। आठ पांच तेरह, तेरह और नौ बाईस, बाईस और छह अट्ठाईस, इनका सम भी कितना हो रहा है, अट्ठाईस हो रहा है। यहां देखेंगे आठ चार बारह, बारह और नौ, बारह नौ इक्कीस और सात अट्ठाईस, यहां भी सम कितना हो रहा है, अट्ठाईस। यहां चेक करेंगे आठ और छह चौदह, चौदह और सात, चौदह और सात कितना हो गया, इक्कीस और नौ तीस, तो यहां पे कितना हो रहा है, तीस, तो ऑप्शन डी आपका आंसर चला जाएगा। कौन सा एक्सप्लेन नहीं करा भाई, सिखाना, जो सिखाना को छोड़कर सभी सीखने के तरीके हैं। क्या नाम है, सुजीत। उसमें एक्सप्लेन करने का यह था सिर्फ सिखाना को छोड़कर बाकी सारे क्या हैं, सीखने के तरीके थे उसमें। अगला क्वेश्चन, यहां भी ऑड वन आउट निकालना है, ऑड वन आउट निकालना है, ऑड वन आउट निकालना है। वीडियो को शेयर करेंगे। सुजीत क्लियर है, सुजीत क्लियर है। सिखाना को बच्चे, सिखाना को छोड़कर, ठीक है ना, बाकी क्या है, सीखने के तरीके हैं। यहां पे, यहां भी ऑड वन आउट निकालना है। तो देखो यहां से देखेंगे बी जी एन आई है, तो भैया यहां पे क्या है, प्लस के पांच ऐड हो रहा है, और जी से एन हो रहा है, जी सेवन पे सात, सात, तो कितना यहां प्लस के सेवन ऐड हो रहा है, और यहां पे एन से आई हो रहा है तो माइनस के पांच हो रहा है। तो यहां भी चेक करेंगे तो यहां भी कितना हो रहा है, प्लस के पांच हो रहा है, यहां प्लस के पांच हो रहा है, यहां प्लस के सेवन हो रहा है, यहां माइनस के फाइव हो रहा है, ये ठीक है। यहां देखेंगे डी कितने पे आता है, डी चार पे, आई नौ पे, पी सोलह पे और एल बारह पे, तो यहां प्लस के पांच हो रहा है, नौ सात सोलह प्लस के सात हो रहा है, और यहां पे कितना आ, कितना कम हो रहा है, माइनस के चार कम हो रहा है। तो आंसर तो यही जाएगा, इसे और चेक कर लेते हैं, पांच दस सत्रह, पांच दस सत्रह बारह, तो यहाँ पे प्लस के पांच ऐड हो रहा है, प्लस के सात ऐड हो रहा है और माइनस के पांच, तो ऑप्शन सी आपका आंसर जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। जयश्री कौन सा रिपीट करना है भाई, कौन सा? सुजीत मैंने बताया बाकी क्या है, सिखाना को छोड़कर, ठीक है ना, सिखाना को छोड़कर बाकी क्या है, सीखने के तरीके हैं। यहां पे भी ऑड वन आउट निकालना है, ऑड वन आउट निकालना है यहाँ पे, ठीक है ना, ऑड वन आउट निकालना है। कंटेंट सामग्री, बिब्लियोग्राफी ग्रंथ सूची, प्रेस या प्रीफेस, या फिर प्रीफेस, तो प्रीफेस, प्रीफे, प्रीफेस या प्रेस या बिब्लियोग्राफी या कंटेंट। बच्चे press is different from the other three words, content, preface and bibliography are parts of a book. बात समझ में आ गई। प्रेस को छोड़कर ये जो तीन हुए ये क्या है, बुक के पार्ट हैं, तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन लास्ट का आंसर एक्सप्लेन होगा।
मैं समझा नहीं आप क्वेश्चन कौन सा, उसे देखो बाद में पूछना आप। चलो आगे बढ़ते हैं, कौन से क्वेश्चन की बात कर रहे हो? इसमें आपको और कौन सी सीरीज ना कौन सा नंबर गलत है, 225, 256, 121, 289 या 324, कौन सा नंबर गलत है? तो इसे देखेंगे, इसे चेक करेंगे तो बच्चे ये क्या है, 15 गुणा 15 का वर्ग होता है। 256 को चेक करोगे तो ये 16 गुणा 16 का होता है और 121 को 11 गुणा 11 का होता है, दो सौ नवासी 17 गुणा 17 का होता है और 324 18 गुणा 18 का होता है। यहाँ पे एक चीज देख रहे हो, यहाँ पे 15, 15 के बाद 16, 16 के बाद 17 आना चाहिए था और 17 के बाद 18 और 18 के बाद 19। तो ऑप्शन सी वाला जो है 121 गलत हो जाएगा क्योंकि इंक्रीज ऑर्डर में नंबर आ रहा था, इंक्रीज ऑर्डर में नंबर आ रहा था, ठीक है ना। सुजीत क्लियर है 121। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, वो कह रहा है बच्चा किससे लिखेगा? तो बच्चा पेंसिल से लिखेगा और पेंसिल को क्या बोला गया है, शार्पनर। तो शार्पनर ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला मैट्रिक्स का क्वेश्चन है, मिल्क, मिल्क का कोड निकालना है तो पहले के का कोड निकालना है। तो डबल नाइन पे देखो क्या आ रहा है, 9 यहाँ आ रहा है, 9 यहाँ आ रहा है, तो के ये आ रहा भाई, ठीक है ना। 3 2 पे देखो एल आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो 3 ये हो गया, 2 ये हो गया, तो एल ये आ रहा भाई, ठीक है ना। 6 7 पे देखो आई आ रहा है नहीं आ रहा, तो 6 ये हो गया, 7 ये हो गया, आई ये आ रहा। एम पे देखो बच्चे 12 आ रहा है, तो 1 ये हो गया, 2 ये हो गया, तो एम ये आ रहा, 12 आ रहा है, तो ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भाई वीडियो को शेयर करेंगे। हॉस्पिटल का कोड ये है, तो पोस्टल का इसी में से निकालना है बच्चे। तो पी किससे डिनोट हो रहा है, 1 2 3 4 5, तो 1 2 3 4 5, 7 से डिनोट हो रहा है, तो 7 से लास्ट का डिजिट देख लेते हैं, एल किससे हो रहा है, 8 से, तो 8, ए किससे डिनोट हो रहा है, 1 से, तो पीछे 18 आ रहा है किसी में, 2 में आ रहा है, इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है। तो आगे से ओ देख लो, ओ कितने पे आ रहा है, 2 पे आ रहा है, ओ कितने पे, ओ ओ ओ, ओ 2 पे आ रहा है, ओ 2 पे आ रहा है ना, तो कौन सा हो जाएगा, 72, ये हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है, अगला क्वेश्चन चलेंगे भाई, who are you, who are you, इसका कोड निकालना है। तो ये क्या है भाई, who are you, who are you बच्चे ये है 432, और यहां पे क्या है, they is you, they is you, ये है दे इज यू, इसका कोड क्या है 485, और यहां पे क्या है, they are dangerous, they are डेंजर्स, डी ए एन जी लिख देता हूं, डेंजर्स, तो कितना है दो सौ पिचानवे। तो किसका कोड पूछ रहा है, डेंजर का कोड पूछ रहा है। तो देखो कॉमन क्या आ रहा है, कॉमन क्या आ रहा है, यहाँ पे यू आ रहा है, यहाँ पे यू आ रहा है, तो कट क्या आ जाएगा यहाँ पे ऊपर, और यहाँ पे कॉमन आ रहा है क्या कुछ, चार आ रहा है, यहाँ पे चार आ रहा है, ये कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे आर आ रहा है, यहाँ पे आर आ रहा है, तो इस वाले में दो कट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। दे यहाँ पे आ रहा है, दे यहाँ पे आ रहा है, पांच यहाँ पे, तो डेंजर का कोड क्या हो जाएगा नौ, तो डेंजर का कोड हो जाएगा नौ, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। अगला क्वेश्चन, वेरी गुड, नौ आ जाएगा। अगला क्वेश्चन वो कह रहा how many educated people are employed, ठीक है ना, ऐसे कितने शिक्षित व्यक्ति हैं जो कार्यरत हैं, ठीक है ना, शिक्षित व्यक्ति बता रहा है, एजुकेटेड जो एम्प्लॉयड हैं, तो कितने भैया बारह प्लस के छह, एक ये रहे ये वाले, ठीक है ना, बारह प्लस के छह तो कितने हो जाएंगे अठारह हो जाएंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन चलेंगे भाई, which figure represent the relationship among sun, moon और मॉलिक्यूल। भाई सभी सारी जो वस्तुएं होती हैं मॉलिक्यूल से ही बनी होती हैं, तो सन भी मॉलिक्यूल से और मून भी मॉलिक्यूल से, तो कौन सा आ जाएगा ऑप्शन सी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये डाइस का क्वेश्चन है, तो डाइस में देखना है, यहाँ पे ई के अपोजिट बी आ जाएगा, तो ई के अपोजिट आएगा दोस्तों बी, और यहाँ पे एफ के अपोजिट सी आ जाएगा, तो एफ के अपोजिट आ जाएगा सी, क्या सी आ जाएगा, और बचा क्या ए, ए के अपोजिट आ जाएगा डी, क्या आ जाएगा डी। तो ध्यान रखना जो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं ना तो एक बार एक साथ सीन होंगे, और जो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं ना एक साथ हिडन होंगे, ना तो कभी एक साथ हिडन होंगे और ना कभी एक साथ सीन होंगे। तो ई और बी ना तो एक साथ छिप सकते और ना एक साथ दिख सकते। तो पहले में देखेंगे ई और बी आ रहा है, तो दोनों एक साथ कभी नहीं दिखेंगे, तो इसलिए गलत हो जाएगा। और E F D, E F, E F D, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। सी देखेंगे E, B C E, B C E, तो बच्चे बी और ई एक दूसरे के अपोजिट तो एक साथ नहीं दिख सकते, इसलिए ये गलत हो गया। ए डी ई, तो ए और डी एक दूसरे के अपोजिट है तो एक साथ सीन नहीं हो सकते, इसलिए ये गलत हो गया। तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी जाएगा रे। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। राधिका अपने घर से दक्षिण में 50 मीटर गई, तो दक्षिण में गई, ये गई 50 मीटर, ठीक है ना। फिर वह बाएं मुड़कर 20 मीटर गई, तो 20 मीटर बाएं मुड़ी, और पुनः वह उत्तर की ओर 30 मीटर गई, तो 30 मीटर उत्तर की ओर गई, 30 मीटर ये रहा, ठीक है ना। अब उसका घर, घर इस स्थान से किस दिशा में है, तो इस स्थान से भाई उसका घर तो यहां था, तो ये, ये डायरेक्शन कौन सी हो जाएगी, ये वाली डायरेक्शन कौन सी हो जाएगी, ये हो जाएगी north west, north west direction में आ रहा है नॉर्थ वेस्ट, तो नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट आ रहा है आपका ऑप्शन डी आ रहा है। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भाई वीडियो को शेयर करेंगे।
वो कह रहा है प्रतिदिन सुबह गोल गुंबज की छाया 12 कमान में तथा शाम को उसी प्रकार 12 कमान की छाया गोल गुंबज पे। बच्चे जब सूर्य देवता सुबह को निकलेंगे तो उनकी छाया हमेशा पड़ेगी किधर? वेस्ट में। अगर सूर्य देवता वेस्ट में छिपेंगे शाम के टाइम, इवनिंग की बात करेगा तो छाया पड़ेगी ईस्ट में। अगर सूर्य देवता ईस्ट में तो उनके अपोजिट डायरेक्शन में क्या होगा? छाया होगी। अगर वेस्ट में है सूर्य देवता तो छाया किधर होगी? ईस्ट में। तो वो क्या कह रहा है? गोल गुंबज। तो ये हो गई गोल गुंबज, ठीक है ना। और क्या है? गोल गुंबज की छाया 12 कमान में, सुबह की बात कर रहा है तो भैया ये यहाँ पे और 12 कमान यहाँ हो गया, ठीक है। तो इसकी छाया 12 कमान में तथा शाम को उसी प्रकार 12 कमान की छाया गोल गुंबज पर गिरती है, तो इसलिए 12 कमान के सापेक्ष में गोल गुंबज किस दिशा में? तो भैया इसके रेस्पेक्ट में ये किधर है? पूरब में है। किधर? पूरब में। तो ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 में देखेंगे, वो कह रहा है विद्यार्थी की एक कक्षा में रीता की स्थिति बाईं ओर से, तो भैया ये रीता हो गई और बाईं ओर से कितना है? 15वां नंबर है। फिर आगे क्या कह रहा है? सोनू की स्थिति दाईं ओर से, ये हो गया सोनू और दाईं ओर से कितने नंबर पे? 18वें पे। आगे कह रहा है जब वे अपनी स्थिति आपस में बदल लेते हैं तो रीता की जगह सोनू आ गया, सोनू की जगह रीता आ गई, ठीक है। अब आगे क्या कह रहा है? तब रीता की स्थिति दाईं तरफ से, ध्यान देंगे राइट हैंड से पूछ रहा है, राइट हैंड से कितना? 19वां, इससे पूछ रहा है, यहां से कितनी बता रहा है वो? 19वीं बता रहा है। तो आके क्या कह रहा है? सोनू की बाईं तरफ से नई स्थिति, तो सोनू की लेफ्ट हैंड से, तो बच्चे वी कैन नॉट डिटरमाइन, क्योंकि ये जब तक हमें बीच वाले पता नहीं चलेंगे तो हम इसे फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, चार व्यक्ति एम एन ओ, ठीक है ना, चार व्यक्ति एम एन ओ पत्ते खेल रहे हैं, तो ये पत्ते खेल रहे हैं भाई, तो वो कह रहा है एम एन के दाएं बैठा है, एम जो है एन के दाएं बैठा है, अगर यहां एन है तो एम यहां दाएं पे बैठा है और पी ओ के बाएं बैठा है, तो पी जो है ओ यहां बैठा है तो पी यहां बाएं में हो जाएगा। तो आगे क्या कह रहा है? तो इनमें से कौन सा साथी है? पी ओ साथी है क्या? आमने सामने वाले साथी होते हैं? नहीं। एम पी साथी है क्या? नहीं, एम पी भी नहीं है। और एम एन साथी है क्या? नहीं, ये भी नहीं। एन पी साथी है? हाँ, एन पी साथी है ये वाले। तो ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, आठ बजकर बावन मिनट पर जल प्रतिबिंब बताना है आपको, वाटर इमेज बतानी है। क्या? वाटर इमेज, ठीक है ना। आठ बजकर बावन पर वाटर इमेज बताना भाई, वीडियो को शेयर करना है, वाटर इमेज बताना है, सभी वीडियो को शेयर करेंगे। देखो अगर आप लोग शेयर नहीं करोगे चलो तो आठ बजकर बावन मिनट का जो समय पड़ता है बच्चे, छह और बारह के बीच में पड़ता है, तो ये किसमें से, सत्रह नब्बे में से आपको माइनस करना है, आठ बजकर बावन मिनट, तो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा थर्टी एट, नौ बजकर अड़तीस मिनट, तो नौ बजकर अड़तीस मिनट ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखोगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे, यदि माह की तारीख यदि माह की नौ तारीख रविवार से एक दिन पहले पड़ती है, यानी कि रविवार से, तो दस को क्या पड़ता है भाई, संडे पड़ता है, तो इससे पहला संडे कब पड़ेगा, दो, आ, तीन तारीख को पड़ेगा। इससे पहला संडे कब पड़ेगा भाई, तीन तारीख को पड़ेगा। और तीन से पहले दो तारीख को क्या रहा होगा, सैटरडे रहा होगा। और एक तारीख को, एक तारीख को क्या, फर्स्ट को क्या रहा होगा, फ्राइडे रहा होगा, क्या, फ्राइडे। तो आंसर क्या हो जाएगा, फ्राइडे, ऑप्शन ए आपका आंसर जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, वो कह रहा है ऑल स्टार्स आर मून्स, तो ये हो गए स्टार और ऑल स्टार क्या हो गए भाई, मून हो गए। ऑल मून्स आर प्लेनेट, तो ये सारे मून्स क्या हो गए, प्लेनेट हो गए। ऑल प्लेनेट्स आर राउंड, तो ये सारे प्लेनेट्स क्या हो गए, राउंड हो गए, ठीक है। तो अब उसमें क्या कॉन्क्लूजन में क्या कह रहा है, all moons being stars is a possibility, तो हाँ ये भी ठीक है। All stars are round, all stars are round, बिल्कुल ठीक है, दोनों बोथ आर करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है ना, बोथ आर करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। डायरेक्शन टेस्ट में कंफ्यूजन है कौन से क्वेश्चन में, ऑल सिटीज आर टाउन, तो भैया ये हो गई सिटीज और ये क्या कह रहा है, टाउन बोल रहा है, तो ये ऑल सिटीज आर टाउन हो गई। सम सिटीज आर विलेज, तो सम सिटीज आर विलेज हो जाएंगे, ये हो गए विलेज। तो कॉन्क्लूजन क्या कह रहा है, all villages are towns, all villages are towns, नहीं ये नहीं होगा, ठीक है ना। No villages is a town, ऐसा भी नहीं होगा, कुछ तो है ना। सम विलेजेस आर टाउन, हाँ सम विलेजेस आर टाउन हो जाएंगे, ठीक है ना। ऑल भी नहीं हो सकते, नो भी नहीं हो सकते, सम हो सकते हैं, तो तीसरा वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। अगला क्वेश्चन भाई वीडियो को शेयर करेंगे, स्टेटमेंट और आर्गुमेंट वाला क्वेश्चन है। वो कह रहा है क्या भारत को कोई भी सशस्त्र सेना नहीं रखनी चाहिए, तो तर्क है आपका नहीं, विश्व के दूसरे देश अहिंसा पर यकीन नहीं रखते हैं। और दूसरा है हाँ बहुत से भारतवासी अहिंसा पर विश्वास करते हैं। तो बच्चे कोई भी तर्क सही नहीं होगा, कोई भी तर्क सही नहीं होगा इनमें से तो, बट इसका जो मतलब है हाँ भारत को सशस्त्र रखने चाहिए, हथियार रखने चाहिए दूसरी कंट्री से अपनी सेफ्टी के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, बहुत आर रॉन्ग हो जाएंगे इसमें। स्टेटमेंट अजम्पशन वाला क्वेश्चन है, अतिथि को दोपहर का खाना उपलब्ध करना चाहिए, ए बी से कहता है, क्या ए बी से कहता है अतिथि को दोपहर का खाना उपलब्ध करना चाहिए। तो अजम्पशन क्या है, जब तक नहीं बताया जाए तब तक दोपहर का भोजन उपलब्ध नहीं कराया जा सकता। दूसरा क्या, अतिथि दोपहर के समय तक ठहरेंगे।
तो बच्चे इसमें दोनों ही ठीक हो जाएंगे, पहला वाला भी और दूसरा, तो बोथ आर करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी रिपीट करना है खान, चलो थर्टी में रिपीट कर दूंगा खान, ठीक है, थर्टी थर्टी बाद में देख लेंगे, अभी रिपीट कर देंगे इस सेशन खत्म करके। ठीक है, एक आदमी की ओर इशारा करते हुए, एक आदमी की ओर इशारा करते हुए, ठीक है, रिपीट कर देंगे खान। ठीक है, आदमी की ओर इशारा करते हुए एक औरत ने अपने पति से कहा कि उसके भाई के पिता, उसके भाई के पिता, तो भाई उसके भाई के पिता मेरे दादा के इकलौते पुत्र हैं, तो औरत और इस आदमी से क्या संबंध है, तो क्या है भाई उसकी सिस्टर है, सिंपल सा क्वेश्चन है ये, तो सिस्टर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन चलेंगे, एफ ए का भाई है, तो एफ जो है ए का भाई है, ये एफ हो गया, ये ए का भाई हो गया, किसका, ए का भाई हो गया एफ, एफ ए का भाई है। सी ए की पुत्री है, सी जो है ए की पुत्री हो गई। के एफ की बहन है, तो के जो है एफ की बहन हो गई, के के एफ की बहन हो गई, ये क्या एफ, तो जी सी का भाई है, जी जो है सी का भाई है, ठीक है। तो क्या कह रहा है, जी का चाचा कौन है, तो जी जी का चाचा कौन हो जाएगा भाई, एफ हो जाएगा, तो ऑप्शन सी जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन भाई वीडियो को शेयर करिएगा। अगला क्वेश्चन, ये इक्वेशन दिया और इक्वेशन को सॉर्ट आउट करना है आपको, ये इक्वेशन दिया सॉर्ट आउट करना है। तो यहां तो क्लियर क्लियर नजर आ रहा है, तो हमें क्या है, देखो आपको स्क्वायर भी याद होना चाहिए कम से कम तीस तक, और क्यूब याद होना चाहिए कम से कम बीस तक, ठीक है ना, फास्ट कैलकुलेशन को करने के लिए। तो देखो ये तीन सौ चौबीस का रूट ले देंगे, यहाँ पे दो सौ नवासी का रूट ले देंगे। तो तीन सौ चौबीस किसका होता है, ये अठारह का होता है, अठारह का, और ये होता है सत्रह का। तो अठारह प्लस सत्रह करेंगे तो कितना आ जाएगा, पैंतीस। ऐसे ही चार सौ इकतालीस का रूट ले देंगे, इधर चार सौ चौरासी का, तो इक्कीस प्लस के बाईस, तो ये कितना आ जाएगा, तैंतालीस, ठीक है ना। ऐसे ही छह सौ पच्चीस का रूट ले देंगे, प्लस कर देंगे, ऐसे ही चार सौ का रूट ले देंगे तो ये पच्चीस हो जाएगा, प्लस के बीस, तो ये कितना आ गया, पैंतालीस, ये आ गया पैंतालीस। ऐसे ही रूट दो सौ छप्पन कर देंगे, प्लस के रूट सेवन टू नाइन कर देंगे, सेवन टू नाइन, दो सौ छप्पन, सेवन टू नाइन, क्लियर है। तो ये होता है सोलह का, ये होता है सत्ताईस का, तो इन्हें ऐड कर देंगे, सात छह तेरह, दो एक तीन चार, फोर्टी थ्री, कितना, फोर्टी थ्री, ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन, एक माली के पास एक सौ तैंतीस गुलाब है, वह उसमें से पांच बटे सात गुलाब बेच देता है, तो उसके पास गुलाबों की संख्या, तो भैया टोटल कितने हैं, एक सौ तैंतीस हैं। और एक बात बताओ, जब पांच बटे सात अगर मैं फ्रैक्शन में लूं तो टोटल कितने, सात, सात में से उसने पांच बेच दिए तो उसके पास कितने बचे, दो, तो दो बटे सात बचे, तो दो बटे सात निकाल दो इसका, सात एक सात, सात नाम तिरसठ, तो उन्नीस दूनी अड़तीस, थर्टी एट रिमेनिंग रह गए उसके पास। ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, हाँ ठीक है सुनील, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी भाई। यहाँ पे आपको मिडिल वर्ड निकालना है, क्या मिडिल वर्ड? भाई वीडियो को शेयर करेंगे, सुनील प्लेलिस्ट में क्लास मिल जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, तो पहला पे कौन सा आ जाएगा? पहले पे आ जाएगा पार्लर आ जाएगा, दूसरे पे कौन सा आ जाएगा? पार्टिसिपेट आ जाएगा, और तीसरे पे कौन सा आ जाएगा? पार्टिकल आ जाएगा, और चौथे पे कौन सा आ जाएगा बच्चे? चौथे पे आ जाएगा पार्टीशन, चौथे पे पार्टीशन, पांचवें पे पैशन आ जाएगा। तो मिडिल पूछ रहा है तो मिडिल क्या हो जाएगा? पार्टिकल, ऑप्शन ई आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रांसफॉर्म। ट्रांसफॉर्म यहां पे नहीं बनाया जा सकता, नहीं बनाया जा सकता, नहीं बनाया जा सकता, ये बताना है। तो ट्रांसफॉर्म से कौन सा नहीं बनाया जाएगा? तो ट्रांसफॉर्म से कौन सा नहीं बनाया जाएगा बच्चे? तो ट्रेन में आई आ रहा और इसमें आई नहीं आता, तो ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा। वीडियो को शेयर करेंगे दोस्तों सभी। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है ना। इसमें इससे क्या है, बनाया जा सकता है, इस वर्ड से कौन सा वर्ड बनाया जा सकता है वो ढूंढना है आपको। तो कौन सा देखो, पहला देखेंगे रेनल बनाया जाएगा क्या? R E N L, R E N A, A तो आई नहीं रहा, एच आई एन डी, और ये भी नहीं बनाया जाएगा, ये भी नहीं बनाया जाएगा, S O R L, R L, L R I क्या नहीं, ये भी नहीं बनाया जाएगा, H O R S E, H O R S E, option D आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, इससे फिल करेंगे भाई। भाई वीडियो को शेयर करेंगे दोस्तों, वीडियो को शेयर करेंगे सभी, ठीक है। तो देखो B A double B double A triple B triple A और चार बार बी फिर चार बार ही ए आ जाएगा। तो क्या आएगा, बी ए बी बी और ए ए, तो B A double B double A, B A double B double A, option B आपका आंसर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, नंबर ऑफ ट्रायंगल आपको निकालना है इसमें। तो यहाँ कितने हो जाएंगे तीन, और यहाँ पे एक दो तीन, तो तीन दो पांच और एक छह, तो कितने हो गए छह प्लस के तीन, तो कितने आ जाएंगे दोस्तों नौ आ जाएंगे, कितने नौ, ठीक है ना। अगला question, next question nine answer आ जाएगा आपका नाइन। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है ना। ये मिरर लगा हुआ है, मिरर में पलटेगा तो ये जो पास वाली ये चीजें पास में आएगी यहाँ पे आएगी, और दूर वाली यानी कि एक एक के पास आएगा, और जो दो है तो ये दो में आएगा। तो यहाँ पे आर कैसे हो जाएगा भाई, आर ऐसे हो जाएगा, और ई कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ए ये रहेगा, और डी कैसे हो जाएगा, ये देख लो किस में आ रहा है। तो पहला वाला कैंसिल, ऊपर वाला भी कैंसिल, दूसरा वाला भी, तीसरा वाला भी कैंसिल, ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन।
भाई वीडियो को शेयर करेंगे। ये पॉइंट पहला यहाँ आएगा, ये दूसरा पॉइंट है दूसरा यहाँ आएगा, नजदीक वाला नजदीक, दूर वाला दूर रहेगा। तो देख लो पलटी मार के, पलटी मारोगे तो ये तो होगा ही नहीं, और ये दोनों एक साइड आ रहे हैं ये पॉइंट, और यहाँ पे ये आना चाहिए, ये इधर आ रहा है, ये इसलिए कैंसिल हो गया, बी वाला ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो इसको फिलअप करेंगे तो ये तो देखते ही कैंसिल हो जाएगा बच्चे, ये भी देखते ही कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। अब देख लो लेफ्ट हैंड में यहाँ यहाँ आ रहा है, फिर यहाँ पे आना चाहिए, इधर आना चाहिए, तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन नंबर 48, यही वाला कल क्वेश्चन था जो हमें पता नहीं चला था, ठीक है ना। तो कल हमें पता नहीं चला था, ये क्लियर क्लियर रखा था, तो देखो कहाँ रखा है, ये ऊपर वाला ये हो गया भाई, और ये लाइन ये आ गई आपकी, ये लाइन ये आ गई, बात समझ में आ गई। और ये वाली और ये वाली ढूंढेंगे तो ये वाली ये रही, ये रही, और इस वाली लाइन की बात करूं तो ये वाली लाइन ये रही, और इस वाली की बात करूं तो ये वाली लाइन ये रही, ये रही भाई, क्लियर है। तो ये समझ में आ गया, कल कल वाला क्वेश्चन था, ठीक है। आप में से कुछ लोग कह भी रहे थे कि सर आप उन क्वेश्चनों को नहीं रखते हो, आज मैंने रख दिया, अब आज के बाद नहीं कहोगे भाई आप। तो ये वाला तो क्लियर नजर आ रहा है, तो ये वाला क्लियर नजर आ रहा है, ये रहा, ये रहा, ठीक है, ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 50, इसका आंसर करना है। तो ये भी क्लियर नजर आ रहा है, ये रहा, ये रहा भाई, इसमें ऑप्शन सी में, ठीक है। अच्छा शिवम हम तो रट लिए, नहीं रटना नहीं, ठीक है, हो जाता है यार, नजर पे चीजें नहीं चढ़ती हैं, तो कल नहीं चढ़ी वो तो मैंने वो रख दिया था, ठीक है। तो इसके बाद आपका, ठीक है बच्चे, वीडियो को शेयर करना है ज्यादा से ज्यादा, और सेशन कैसा लगा, क्वेश्चन कैसे लगे आपको, तो उन अपना अपना फीडबैक दिया करो, क्या करेक्शन करना है उसका सजेशन भी दिया करो, ठीक है। देखो ऐसा होता है कि हम, हमसे बेहतर आप बता सकते हो, क्योंकि आप पढ़ रहे हो, तो आप उसमें सजेशन दे सकते हो, क्या करेक्शन करना है, क्या नहीं करना है, सेशन कैसा चल रहा है, क्वेश्चन कैसे चल रहे हैं, स्पीड ज्यादा तो नहीं है, स्पीड कम तो नहीं है, ठीक है ना, स्पीड ज्यादा तो नहीं है, स्पीड कम तो नहीं है। थर्टी क्वेश्चन रिपीट करना है खान, थर्टी क्वेश्चन कल वाली स्लाइड में फिर मिल जाएगा आपको, क्वेश्चन नंबर थर्टी कल वाली स्लाइड में मिल जाएगा, ठीक है ना। खान क्वेश्चन नंबर थर्टी कल वाली स्लाइड में मिल जाएगा, ठीक है। तो सेशन कैसा लगा दोस्तों, सेशन के बारे में बताएंगे आप लोग सभी, ठीक है। स्पीड ज्यादा तो नहीं है, स्पीड कम तो नहीं है, आपको क्या, आपने चीजें पढ़ रखी हैं, बस आपको प्रैक्टिस करनी है। क्या प्रैक्टिस करनी है, माइंड को ऐसा बना लेना है, क्योंकि जैसा हम सोचते हैं ना, जैसा काम करते हैं तो माइंड भी ऐसे ही वर्क करता है। तो आप फ्लो में क्वेश्चन करोगे तो माइंड में जल्दी जल्दी कैलकुलेशन भी होना शुरू हो जाएगी, जल्दी टिक करने लगेगा, ठीक है ना, कैलकुलेट करने लगेगा।
शिवम पांडे थैंक यू। तो भाई चलो, तो आपका क्वेश्चन यही आना है, स्पीड ज़्यादा है, चलो थोड़ी सी कम रख लेंगे। तो बच्चे आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है आपको। देखो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइव रहोगे, आप ही के लिए करा जा रहा है, आपके सिलेक्शन के लिए करा जा रहा है, तो आपको आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और लाइव रहें, ठीक है। Thank you so much.
Student आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का। सोनवीर सर पहले इस आप लोगों का स्वागत। देखिए स्पीड का ध्यान दीजिएगा, आप लोगों की जो शिकायत है स्पीड की, मैंने आपको कहा ना कि टेक्निकल भी करना है, आपको रीजनिंग भी करना है, आपको जीएस भी करना है। तो जीएस के लिए तो मैं 20 मिनट की बात कर रहा हूँ कि 20 मिनट में आपको जीएस समाप्त करना है। क्यों? क्योंकि अगर एग्जाम हमारा कुछ जो पेपर अगर 190 के आसपास बना और मैं 150 में खुश हूँ तो कैसे होगा, फिर कंपटीशन ओवर हो जाएगा। यदि पेपर मेरा 190 के लायक बना और मैं 150 ही क्वेश्चन पेपर में कर पाऊँ तो ऐसा संभव नहीं है ना। इसलिए से ध्यान दीजिएगा, हमें इस तरह से करना है कि जो पेपर बना है दो घंटे के हिसाब से, तो उसी हिसाब से हमें रखना है, ठीक है। और जल्दी से टेक्निकल क्लासेस शुरू हो जाएगी। बिल्कुल सर अब आ चुके हैं शहर के अंदर, तो आप लोगों को कब क्लास होगी, कब सर आप लोगों की क्लासेस शुरू करेंगे, ठीक है। तो इतना, इतना अच्छा सेशन आपका शुरू हुआ, अभी समाप्त हो गया रीजनिंग का, तो सभी लोग बिल्कुल रीजनिंग का सबको, ठीक है ना, चलेगा। टेक्निकल बिल्कुल मैंने आपको बताया, आपके सवाल मैंने देख लिए, अब कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। टेक्निकल भी शुरू हो जाएगा, एक बार शुरू कीजिएगा, एक बार शेयर कीजिएगा, चलेगा। अब बढ़ेंगे हम लोग आज के सेशन की ओर। आज का जो हमारा सेशन रहेगा बच्चा आपका, यहाँ पर क्या दिया गया, आ, मैं आप लोगों को बता देता हूँ पहले तो स्लाइड से हटके कि यहाँ पर देखिएगा आप लोग समझ लो, स्लाइड में क्या दिया गया कि कल सुबह मॉर्निंग में पुरस्कार और सम्मान से संबंधित आपका करंट अफेयर 2020 का 10 सितंबर 2020 यानी कि सुबह 7 बजे, ठीक है। ये देख लीजिए आप लोग, यहाँ पर दिया गया आपका, तो यहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है। 7 सितंबर ये आपका यानी कि कल हो गया आपका 10 सितंबर 2007 बजे मॉर्निंग में जो आपका 2020 है, ठीक है, यहाँ पर दिया गया। तो कल सुबह आपकी ये क्लास होगी, इस क्लास में आप लोग जरूर लाइव रहेंगे, आपको लाइव सेशन रहेगा, ये लाइव सेशन रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा, वर्ष 1986 में चेरनोबिल में एक घटना हुई थी, वो किस तरह की घटना थी, तो ये हुई थी आपकी प्रमाणिक, ये कैसी थी आपका एक न्यूक्लियर एक्सीडेंट था, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, जो 26 अप्रैल को हुआ था, बिल्कुल प्रधानमंत्री जनधन योजना जिसे 28 अगस्त 2014 को शुरू किया गया था। अब इसे कितने वर्ष हो गए, तो मैंने 2014 बता दिया, तो आपका आंसर क्या जाएगा कि 6 साल कंप्लीट हो गए। 2020 में से क्या हो गए, 6 साल कंप्लीट हो चुके हैं। चलिएगा शेयर कीजिएगा, बहुत कम स्टूडेंट है, शेयर करते रहिएगा, शेयर भी करते रहेगा, एक बार सभी ग्रुपों में शेयर कीजिएगा आप लोग। नंबर ऑफ स्टूडेंट कम पे कम होते जा रहे हैं आप लोग।
चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। निकट दृष्टि दोष, यहां पर क्या दिया गया, निकट दृष्टि दोष को तकनीकी रूप में कहा जाता है। व्हाट इज द आपका टेक्निकली कॉल्ड द मायोपिया, जो आपका विजन डिफेक्ट, तो यहां पर मायोपिया तो आ ही चुका है, तो राइट आंसर क्या आएगा आपका, इंग्लिश में मायोपिया दिख रहा है, उससे क्या कहा जाता है आपका, मायोपिया कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, यहां पर क्या दिया गया आपका, क्वेश्चन दिया गया, समझ लो जस्ट वन बच्चा आपका अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे पूछा, अगस्त 2020 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा डिसाइड किया गया कि डिसॉल्व यानी किसे क्या कर जाएगा, भंग कर दिया जाएगा, किसे, बीसीएसबीआई, क्या दिया गया आपका, बीसीएसबीआई को भंग कर दिया जाएगा। तो यहां पर एस का मतलब क्या है, बीसीएसबीआई में एस स्टैंड, तो ये आएगा आपका स्टैंडर्ड, इसका मतलब होता है banking code and standard bureau of India, इसे समाप्त कर दिया जाएगा जो 2006 में बनाया गया था, ठीक है, तो इसे समाप्त कर दिया जाएगा आपका, समझ लो banking code and standard board of India की बात की जा रही है। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। कंप्यूटर प्रोग्राम में कोई भी त्रुटि होती है तो उसे दर्शाया जाता है किसमें, बग के रूप में। बी यहां पर राइट आंसर आएगा, क्या होगा आपका, बग। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। जो बच्चे यहाँ पर रेगुलर क्लास में रहते हैं, करंट अफेयर क्लास में मॉर्निंग में साढ़े पांच बजे आपकी क्लास शुरू हो जाती है, तो उनके लिए क्वेश्चंस बिल्कुल इंपॉर्टेंट आसान हो जाता है, ठीक है। Which cricketer has become the first fast bowler, यहाँ पर क्या कहा गया, फास्ट बॉलर जिन्होंने टेस्ट मैच में 600 विकेट लेने का इतिहास रच दिया। फास्ट बॉलर जिन्होंने ऐसा कारनामा करने वाले पहले बल्लेबाज बन गए, तो वो कौन है आपके, जेम्स एंडरसन। बिल्कुल सही आंसर। भारतीय मैंने आपको कहा अनिल कुंबले का नाम है, मुथैया मुरलीधरन का नाम है श्रीलंकन, ऑस्ट्रेलियन प्लेयर सोन सेन वॉर्न का नाम है। लेकिन पहले जो फास्ट बॉलर है जिन्होंने 600 विकेट लिए है, ठीक है, तो वो कौन है, James Anderson. B right answer आएगा। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर है किन्हीं कारणों से, तो इन स्थिति में उनके जो कार्यभार को कौन ग्रहण करेगा, बोथ प्रेसिडेंट और vice president out of the country, then the that case who will be, यहां पर क्या होगा बच्चा आपका, यानी कि उनके पद का या उनके कार्यभार को कौन संभालता है इस दौरान। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए, तो आप लोगों ने आंसर दिया सर कौन होगा, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, chief justice of supreme court, supreme court के जो क्या होंगे, मुख्य न्यायाधीश। चलेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। भारत और बांग्लादेश के बीच में एक विवाद है एक द्वीप पर, वो द्वीप कौन सा है, भारत और बांग्लादेश के बीच में वो कौन सा होगा आपका, न्यू मूर द्वीप। समझ न्यू मूर द्वीप, जिस पर भारत और बांग्लादेश के बीच में क्या है, विवाद है। अगला क्वेश्चन दिया गया, ये भी आपका करंट अफेयर क्लास में जो मॉर्निंग में साढ़े पांच बजे होती है उसमें दिया गया था। अ टाइटल ऑफ, यहां पे क्या दिया गया, अ बुक टाइटल क्रिकेट द्रोणा, समझ रहे हो, a cricket Drona is the best of the life which coach, कौन से कोच के जीवन पर आधारित क्या है ये बुक है, समझ रहे हो। तो किसके नाम पर बच्चा आपका, वासुदेव जगन्नाथ परांजपे, वासुदेव जगन्नाथ परांजपे। क्रिकेट द्रोण जो बुक लिखी गई वो किसके जीवन पे आधारित है, तो वो है वासुदेव जगन्नाथ परांजपे। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया गया पहला आर्टिफिशियल सैटेलाइट कौन सा था? What is the first artificial satellite launch into space? तो कौन सा था आपका? स्पुतनिक वन। बिल्कुल सही आंसर आपका स्पुतनिक वन, जिसे रसिया के द्वारा पहली बार लॉन्च किया गया था। चलेंगे नेक्स्ट बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किसे मराठा मैकियावेली भी कहा जाता है? Who among the following is the called Maratha Machiavelli? आजकल चर्चा में महाराष्ट्र, मुंबई, आज कल समझ लो, तो आपसे अगर पूछा जाता है कि मराठा मैकियावेली किसे कहा जाता था, तो ये कहा जाता था आपको नाना फडणवीस को, ठीक है ना, नाना बच्चा आपका फडणवीस को कहा जाता था मराठा मैकियावेली। बहुत बढ़िया, शेयर करते रहिएगा। अगला यहां पर ध्यान दीजिएगा, अगला क्वेश्चन दिया गया आपको National Council for Promotion of Urdu Language ने विश्व उर्दू सम्मेलन का आयोजन किया। अभी रिसेंटली आपके अगस्त मास में आपका आयोजित किया गया था, तो कहां पर हुआ आपका, समझ लो, National Council for the Promotion of Urdu Language के लिए जो सम्मेलन का आयोजन किया गया, तो भारत के कौन से शहर में हुआ, तो यह शहर था आपका कौन सा शहर आएगा आपका, बिल्कुल सही आंसर नई दिल्ली। आप सभी लोगों को एक बार दोबारा से याद दिला देता हूं, कल सुबह सात बजे समझ लो भारत के अंदर 2020 में विश्व स्तर पर जितने भी पुरस्कार है, सम्मान है, उनसे संबंधित जितने भी आपके जीके वाला क्वेश्चन, फॉर एग्जांपल के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब हुई, पहली बार किसे दिया गया और वर्तमान समय पर कब और किस बुक के लिए किसे दिया गया, तो ये सारी चीजें हम लोग कल पढ़ने वाले हैं। सात बजे आपके लिए स्पेशल क्लास होगी, ठीक है, तो आप सभी लोग लाइव रहेंगे। पहले करंट अफेयर की क्लास साढ़े छह बजे से साढ़े सॉरी साढ़े पांच से साढ़े छह तक, उसके बाद सात बजे से हम लोग इसको आपका विशेष क्लास है, स्पेशल क्लास बीस पच्चीस मिनट की क्लास रहेगी, तो आप सभी लोग लाइव रहेंगे, ठीक है। यहां पर दिया गया संविधान की आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? भारत की जो आठवीं अनुसूची है उसमें पहली बार संशोधन किया गया इक्कीसवां संविधान संशोधन 1967 के द्वारा, समझ लो। यहां पर ध्यान दीजिएगा, कभी कभार एग्जामिनर क्या पूछ लेता है कि जो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची थी उसमें पहली बार जो अमेंडमेंट किया गया था कौन से ईयर में, 1967 में इक्कीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। चलिएगा, चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। Question number 14, Bismarck of India. आप लोगों को पता होगा कि जब भारत आजाद हुआ उस समय पर देसी रियासतें थी, बहुत सारी देसी रियासतें थी, जूनागढ़ आपका, जे के, हैदराबाद, उत्तराखंड के अंदर जैसे टिहरी, तो टोटल आपकी बहुत सारी रियासतें थी जिस पर तिरानवे रियासतों जहां से आपके जो संविधान सभा में आपके यहाँ के प्रतिनिधि भी आए थे 93 आपके, ठीक है। लेकिन मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूं, उन्हें भारत में शामिल करने में सबसे बड़ा सहयोग रहता किसका, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिस कारण से उन्हें बिस्मार्क ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। कानपुर पे समझ लो, कानपुर की पहली सिटी मेट्रो लाइन के निर्माण के लिए कौन सी अंतरराष्ट्रीय बैंक, कौन सा अंतरराष्ट्रीय बैंक आपका 650 मिलियन यूरो का निवेश करेगा? आपसे क्या पूछा गया, which international bank will be six आपका 50 मिलियन यूरो जो construction of the Kanpur first city metro line के लिए। तो इसे कौन कर रहा, European Investment Bank, EIU, European Investment Bank. अगर मैं यहाँ पे यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक लिखता तो आंसर आपका यूरो से आप लोग आपका समझ लो कर लेते, लेकिन आपको मैंने क्या लिखा, शॉर्ट में EIB लिखा। तो राइट आंसर क्या आएगा आपका, बिल्कुल आंसर सही आएगा आपका सी। नेक्स्ट चलेंगे, अग्निगृह किसका पूजा स्थल होता है, पारसी धर्म का, या इनमें से ऑप्शन नहीं पढ़ता हूं, आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो। अग्निगृह इज द प्लेस ऑफ आपका workshop, worship of the which religion आपका पर्सन, ठीक है। तो अग्निगृह किसका है, पारसी धर्म का पूजा स्थल, उसे अग्निगृह कहा जाता है। चलिएगा, भारत के स्वतंत्रता के तुरंत बाद गोवा राज्य था, तो किसके अधीन था, पुर्तगालियों के। बहुत बढ़िया, आपका राइट आंसर आएगा। तो जब आपका भारत, जब भारत आजाद हुआ तो उस समय पर गोवा पर पुर्तगालियों का अधिकार था। पुर्तगालियों के द्वारा गोवा पर 1510 ईस्वी में अधिकार कर लिया गया था और कब तक, 1961 तक, 1961 तक गोवा पर अधिकार रहा। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे। यहाँ पर आतंकवाद जो आपका समझ लो, यहाँ पर क्या है, टेरर क्षेत्र से जो आपका एरिया बचा आपका, ठीक है। यहाँ पर सीआरपीएफ महानिरीक्षक के रूप में, सीआरपीएफ आपका महानिरीक्षक के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन बन गई? Who become the first female IPS officer who appointed as the CRPF Inspector General of IG। IG के रूप में टेरर हिट एरिया आपका कौन सा, श्रीनगर में, तो कौन होगा आपका, बिल्कुल सही आंसर, राइट आंसर आएगा आपका, बिल्कुल सही आंसर चारू सिन्हा। जितने बच्चे मॉर्निंग की क्लास में रहते हैं उन सभी के आंसर आ रहे हैं आपके चारू सिन्हा। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे।
किस राज्य सरकार ने वर्ष 2020 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रूप में घोषित किया? अगर कोरोना वायरस ना होता तो उससे पहले अगर कोई वर्ल्ड ट्रेंडिंग में था तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कौन सा था? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उस समय पर ट्रेंडिंग में था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या बन गया हमारा? Telangana. Which state government has the declare year 2020 is the as आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ईयर तेलंगाना, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है आपका। तो मर्डेका कप किससे संबंधित है? ये रहा इसका आंसर, फुटबॉल, फुटबॉल से संबंधित है। देखिएगा हमें जीएस पे ज्यादा समय नहीं लगाना, जैसे क्वेश्चन पढ़ा और डायरेक्ट जो क्लिक हुआ वो आंसर आपका, ठीक है। चलिएगा, कैबिनेट ने सिविल सेवा क्षमता निर्माण के लिए किस मिशन को मंजूरी दे दी? केंद्रीय कैबिनेट के द्वारा अप्रूवल किया गया which mission for the civil service capacity बढ़ाने के लिए कौन से मिशन को मंजूरी दे दी? तो ऑप्शन इसका राइट आंसर क्या आएगा? डी, मिशन कर्मयोगी। एक एक आपका सिलेक्टेड क्वेश्चन है, जब आप एग्जाम हॉल में जाओगे तब याद आएगा आप लोगों को, सर ने ये क्वेश्चन पढ़ाया था और मैंने कहा ना एक एक सिलेक्टेड क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे रखता हूं आपके कोई कॉपी पेस्ट नहीं होगा। आपके पिछले एग्जामों को देखते हुए, वर्तमान आपका अलग अलग बोर्ड को देखते हुए, एसएससी को देखते हुए जीएस की क्लास रख, जीएस के क्वेश्चन रखे गए, बहुत फायदा होगा, आप लोग रेगुलर क्लास में बने रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ेंगे, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचित होने से पहले पूरा आपका उपराष्ट्रपति नहीं रहे। यहां पर राधाकृष्णन बिल्कुल रहे, जाकिर हुसैन बिल्कुल रहे और वीवी गिरी आपका कार्यवाहक आपका उपराष्ट्रपति भी रहे, समझ लो। तो इनमें से कौन होगा? ज्ञानी ज्ञानी जैल सिंह, जहां तक मुझे पता है बिल्कुल डी राइट आंसर आएगा कि ज्ञानी जैल सिंह कभी भारत यानी कि राष्ट्रपति बनने से पहले उपराष्ट्रपति नहीं रहे। राधाकृष्णन रहे, जाकिर हुसैन रहे, वीवी गिरी रहे और ज्ञानी जैल सिंह। राष्ट्रपति से संबंधित आपको एक क्वेश्चन मिलने वाला है, समझ लो, आप ध्यान देना 2020 के अंदर प्रेसिडेंट से रिलेटेड आपको एक क्वेश्चन बिल्कुल मिलेगा, समझ रहे हो आप लोग। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। भारतीय संविधान में कौन सी विशेष व्यवस्था साउथ अफ्रीका के संविधान से एडॉप्ट किया गया? Which special system of the Indian constitution जो आपका कहां से लिया गया? साउथ अफ्रीका से लिया गया। तो यहां पर याद रखिएगा, अगर मैं संसदीय प्रणाली की बात करूं तो ब्रिटेन से लिया गया, मूल अधिकार की बात करूं तो यूएसए से लिया गया। संविधान में संशोधन, बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के भाग 20 में और आर्टिकल किसमें दिया गया? तीन में दिया गया। समय समय पर इसमें बदलाव होगा। जो 1948 में था तो 1950 में अगर उसमें बदलाव की आवश्यकता पड़ी तो उसमें क्या होगा, संशोधन होगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से किस कवि के द्वारा कविताओं को पुस्तक मधुशाला में लिखा गया? ऑप्शन आपके पास दिए गए। वो अमंग द फॉलोइंग पोएट बच्चा आपका रोट द बुक पोएम आपका मधुशाला। मधुशाला किसके द्वारा लिखी गई थी? तो मधुशाला लिखी गई थी किसके द्वारा? हरिवंश राय बच्चन के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई थी बच्चे? ये हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है, मधुशाला। 2020 में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जारी किया गया, तो इसमें भारत को किस स्थान पर रखा गया या भारत की रैंक कौन सी है? India has been ranked which position of the global innovation index. यदि आपसे पूछा जाए ये जारी कौन करता है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया जाता है। विश्व बौद्धिक संपदा जो क्या है आपका ऑर्गेनाइज संगठन है उसके द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है ना। चलेगा, तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका बी 48। नहीं, इंग्लिश में है ना क्वेश्चन, आपको बहुत लैंग्वेज में चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे, यहां पर दिया गया, यहां पर दिया गया आपका gross physical deficit from the आपका यहां पर क्या दिया गया, financing debt equal to gross physical deficit की बात की जा रही है आपका, ये किसके इक्वल होगा आपका, तो याद रखना नेट बोरोइंग बच्चा जो हमारा क्या होगा, बोरोइंग आपका एट होम हो गया आपका प्लस आपका आरबीआई के पास जो आपका प्लस, ठीक है ना, और उसके बाद आपका क्या होगा, बोरोइंग फ्रॉम द आपका अबोट। डी बिल्कुल सही आंसर आएगा। ये हमारा इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है। इकोनॉमिक्स में आप लोगों को जो फिजिकल यहाँ पे ग्रॉस आपका फिजिकल क्या डेफिशिएंसी की बात की जा रही है इक्वल टू, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? भारत के महान्यायवादी बिल्कुल की जाती है, कैग की बिल्कुल की जाती है, एक राज्य के अंदर राज्यपाल की की जाती है। तो उपरोक्त में से सब सही, ऑल ऑफ एबव जो आपके सारे, वो इसका राइट आंसर बन जाता है। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। कील नहर किसे जोड़ती है? तो कील नहर आपका किसे जोड़ेगी? ये जोड़ती है आपका उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से। तो राइट आंसर क्या बनेगा? नॉर्थ सी को बाल्टिक सागर से जोड़ती है। North Sea to Baltic Sea को आपस में जोड़ती कौन? कील नहर। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे। भारतीय रेलवे के द्वारा कोविड 19 रोगियों को भोजन, दवाएं और अन्य आपका रिमोट नियंत्रित आपका मेडिकल ट्रॉली विकसित की गई, तो उसे नाम दिया गया इंडियन रेलवे बच्चा आपका develop remote control medical trolley name what is the deliver आपका फूड हो गया, मेडिसिन हो गया टू कोविड 19 पेशेंट के लिए, तो उसको नाम क्या दिया गया? M E D mad boat. समझ उसे क्या नाम दिया गया? मैड बोट नाम दिया गया, यानी कि राइट आंसर क्या आएगा? डी।
नेक्स्ट बढ़ेंगे, gross national product equal to, यहां पर क्या दिया गया, जीएनपी, समझ लो gross national product equal to किसके बराबर होगा आपका, gross domestic product equal to आपका net factor income for the abroad, यानी कि डी इसका राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, ग्रेनाइट किस प्रकार की चट्टानें हैं, समझ लो तो ग्रेनाइट किस प्रकार की चट्टानें बच्चों आपका, तो ये आती है आपकी इग्नियस चट्टानें, समझ लो ग्रेनाइट किस प्रकार की चट्टानें आपकी, तो इग्नियस चट्टानें होती है। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 32, किस समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन भी कहा जाता है? किस समिति को प्राकलन समिति की, तो यह आएगा आपका लोक लेखा समिति, पब्लिक अकाउंट कमेटी जो होती है उसको, और प्राकलन समिति यानी कि जो एस्टिमेटेड कमेटी होती है, इन दोनों को जुड़वा बहन कहा जाता है, ठीक है। चलिएगा, संविधान संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम कहां प्रस्तुत किया जाता है? तो याद रखिएगा यह आएगा आपका किसमें, सदन के किसी भी, समझ संसद के, पार्लियामेंट के किसी भी हाउस में किया जा सकता है, समझ रहे हो। नेक्स्ट चलेंगे, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय में परामर्श देने की शक्ति देता है? तो ये आपका आर्टिकल 143, आर्टिकल 143। नेक्स्ट चलेंगे, जावा और सुमात्रा द्वीप किस देश में? जावा और सुमात्रा द्वीप किस देश में? तो ये होंगे आपके कहां पर, इंडोनेशिया के अंदर। ये कहां पर है आपका इंडोनेशिया, विश्व में सबसे ज्यादा ग्रुप ऑफ आइलैंड यानी कि आपका द्वीपों का समूह किसमें, तो इंडोनेशिया में। चलिएगा, प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम के किससे संबंधित था? तो किससे संबंधित था आप लोग जरूर कमेंट्स करके बताएंगे। तो ये किससे संबंधित था बच्चा आपका, तो कुछ राज्यों में कृषि भूमि सुधार से, यानी कि आपका किससे था समझ लो आपका ये लैंड रिफॉर्म से संबंधित था, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 37, निम्नलिखित में से किस समिति का सदस्य कोई भी कैबिनेट मंत्री नहीं होता है? तो ये होता है आपका कौन सा, इन सभी में, प्राकलन समिति हो, चाहे लोक लेखा समिति हो, चाहे सरकारी उपक्रम समिति हो, इन सभी में कोई भी कैबिनेट मंत्री नहीं होगा। आप सभी लोगों को क्लास को शेयर करना होगा। रात 9 बजे का मतलब होगा ead परिवार के साथ आपकी एसएससी प्रैक्टिस सेट, ठीक है। तो आप लोगों को रियली लाइव बने रहना एग्जाम 2020 में। ऑस्ट्रेलिया के अंदर घास के मैदान को क्या भौगोलिक नाम दिया गया? तो आपका क्या नाम दिया गया, डाउन्स। ऑस्ट्रेलिया में घास के मैदान को डाउन्स कहा जाता है। वेल्ड हो गया आपका कहां पर, अफ्रीका में। सवाना आपका अफ्रीका में, प्रेरी आपका कहां पर, यूरोप के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकते? तो जब याद रखिएगा आपको क्या होगा, दोनों सत्र चल रहे हो, समझ लो, उस कंडीशन में नहीं कर सकता, ठीक है ना। यहां पर क्या दिया गया, नेक्स्ट बढ़ेंगे, यहां पर क्या दिया गया, अठवण का मतलब क्या होता है? अठवण का मतलब बच्चा ये आपका भू राजस्व विभाग था। अठवण का मतलब जो शिवाजी के या आपका पेशवा काल में, समझ रहे हो, तो याद रखिएगा इसका मतलब क्या होता है आपका भू राजस्व विभाग। कश्मीर का शासक जो, समझ लो, कश्मीर का शासक जो कश्मीर के अकबर के नाम से जाना जाता था, तो उसे कौन था बच्चा आपका? तो ये था आपका जैनुल आब्दीन, जैनुल आब्दीन। नेक्स्ट चलेंगे, नेकचंद सैनी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, नेकचंद सैनी का नाम आप लोगों ने सुना, तो किस नाम से सुना बच्चा? रॉक गार्डन चंडीगढ़ से। नेकचंद सैनी के द्वारा क्या किया गया था? रॉक गार्डन जो चंडीगढ़ में उसे डिजाइन किया गया था। नेक्स्ट बढ़ेंगे, शिव कुमार शर्मा किस भूमिका के लिए प्रसिद्ध हैं? शिव कुमार शर्मा किस भूमि के लिए, क्या बच्चा आपका भूमिका लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा आपका संतूर वादक। शिव कुमार शर्मा का संबंध किससे? संपूर, समझो संतूर वादक, जैसे हरिप्रसाद चौरसिया हो गए आपके, पन्नालाल घोष हो गए, किससे? बांसुरी वादक, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे, लावणी किस भारतीय राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? महाराष्ट्र। लावणी कहाँ का आपका? तो महाराष्ट्र होगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, एलिफेंटा की गुफाएं मुख्य रूप से किस हिंदू भगवान के लिए जिम्मेदार, ठीक है ना, यहाँ पर यहाँ पर डेडिकेटेड आपका, तो याद रखिएगा किसके लिए? शिव भगवान के लिए। एलिफेंटा गुफाओं में आपको शिव भगवान की बच्चे आपके मूर्तियां मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, प्रसिद्ध विरूपाक्षी मंदिर भारत के कौन से राज्य में स्थित है या कौन सी जगह पर? हम्पी। हम्पी यानी कि आपका कहां पर है? कर्नाटक के अंदर। प्रसिद्ध विरूपाक्षी मंदिर कहां पर स्थित है? हम्पी के अंदर स्थित है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, शाहजहां ने बच्चा आपका निम्नलिखित में से किस शहर में मोदी मस्जिद, मोती मस्जिद बनवाया था? मोदी यार आपका मोती मस्जिद, ठीक है ना, तो याद रखिएगा आपका कौन सा? आगरा में। आगरा की जो मोती मस्जिद बनाई गई थी वो किसके द्वारा? तो ये बनाई गई थी शाहजहां के द्वारा। भारत के नए सेना प्रमुख के रूप में वर्तमान समय पर कौन है? मनोज मुकुंद नारवाने। मॉर्निंग में साढ़े पांच बजे करंट अफेयर की क्लास होती है डेली मॉर्निंग में, तो इस क्लास को लेना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि यहाँ पे आपका जीएस कवर हो जाता है, इसी के माध्यम से आपका डेली करंट अफेयर से आप लोग जुड़े रहते हो, तो जरूर इस क्लास को आप लोग को रेगुलर देखना होगा, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, अंतरिक्ष में पहुंचने वाले दुनिया का पहला व्यक्ति कौन था? तो आपने बताया सर मेजर यूरी गागरिन, समझ लो कौन थे बच्चा आपका। और आज का अंतिम क्वेश्चन होगा आपका विश्व पेपर, समझ लो पहला पेपर मुद्रा जारी करने वाला या प्लास्टिक मनी जारी करने वाली कंट्री कौन सी होगी आपकी? चाइना। विश्व में पहला पेपर मुद्रा जारी करने वाला देश कौन सा है? चीन आपका, ठीक है। तो मैंने आपको बताया ना, कल मॉर्निंग में पहले साढ़े पांच बजे आपकी डेली जो क्लास होती है हमारी रेगुलर क्लास करंट अफेयर साढ़े पांच बजे से साढ़े छह बजे। आप लोगों के लिए कल एक विशेष क्लास रखी गई। विशेष क्लास का मतलब क्या होगा, इस क्लास के अंदर हम 2020 के अंदर जितने भी पुरस्कार है, जितने भी सम्मान है, वो करंट अफेयर से जुड़े हुए, ठीक है, उसे हम लोग पढ़ेंगे। जैसे कि आपका ज्ञानपीठ पुरस्कार हो गया, नोबेल पुरस्कार हो गया, आपका मान बुकर पुरस्कार हो गया, साहित्य अकादमी पुरस्कार, व्यास सम्मान, जितने भी सम्मान है लिटरेचर से जुड़े हुए उन सबको हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग अगली क्लास रखेंगे, वो स्पोर्ट्स से जुड़ी होगी, तो कोशिश करेंगे उनको कब से शुरुआत की गई, इस वर्ष किसे दिया गया, तो वो सारी चीजें कल मॉर्निंग में सात बजे क्लास होगी, शेड्यूल पे लगाई गई है, आप लोग रिमाइंडर लगाएगा, स्पेशल क्लास है आप लोगों के लिए, ठीक है ना। तो सभी लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए बच्चा आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। चलो आप, मैंने बताया ना सर आ चुके हैं तो आप लोगों की टेक्निकल क्लास भी जल्दी से शुरू हो जाएगी। अब सर पे डिपेंड करता है सर आप लोगों के, क्योंकि अभी एक दिन का अगर आराम भी लेंगे सर, ठीक है, लॉन्ग टूर से आए हैं तो एक दिन का अगर आराम भी लेंगे तो परसों से हो सकती है, उसके लिए सर आपको अपडेट कर लेंगे, ठीक है। टेक्निकल क्लास आपको कल से होगी या परसों से होगी, लेकिन एक दो दिन में शुरू हो जाएगी। सिर्फ दो दिन में मैं बात कर रहा हूं, कल से ना हो तो परसों से टेक्निकल भी शुरू हो जाएगा। फिर हम लोग दो सौ नंबर का जो आपका क्वेश्चन पेपर है वो आपका रेगुलर शुरू हो जाएगा। पहले आपका रीजनिंग चल रहा है, टेक्निकल चल रहा है, जीएस चल रहा है, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे मॉर्निंग में साढ़े पांच बजे करंट अफेयर क्लास में और सात बजे स्पेशल क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद।